आपने बहुत सारे लोगों को आ, मतलब ये कहते सुना होगा कि धड़कन बढ़ गई, लेकिन इसके साथ साथ एक और समस्या है जो बहुत ही मेडिकली नेगलेक्टेड है और बहुत ज़्यादा डॉक्टर भी या लोग इस पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। Low BP and low BP के साथ साइनस BRADYCARDIA मतलब Slow heart rate, मतलब आपके दिल की धड़कन का आ, कम होना, ये एक बहुत बड़ी समस्या है। और लो बीपी के साथ साथ आपका BRADYCARDIA जो है कॉमनली मतलब देखा जाता है लोगों में, लेकिन रिपोर्ट नहीं होता है, क्योंकि लो बीपी को लोग बीमारी नहीं मानते और धड़कन कम यदि लगातार रहे तो उसे भी बहुत ज़्यादा मेडिकली अटेंशन नहीं मिलती है। तो उसका कारण है कि बहुत सारे लोगों में ये प्रॉब्लम होती है और वो बड़े कंफ्यूज डिप्रेस्ड रहते हैं इस चीज़ को लेके। तो आज हम क्लियरली इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। आ, आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, आइकन वेल हिट करिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। तो आज क्लियरली ये समझिए आप कि हमारी धड़कन का एवरेज यदि 60 से नीचे आता है तो फिर आपको ये तकलीफ़ है, और 60 से यदि एवरेज ऊपर रहता है तो ऐसा आपको कोई बीमारी नहीं है। लेकिन कई बार ये देखा जाता है कि रात में हमें ये लगता है कि हमारी धड़कन आ, मतलब हमारा दिल बंद हो गया है, हमारा दिल धड़कना बंद हो गया है, और ऐसा लगता है लोगों को कि ड्रॉप हो गई है, यानी कि दो धड़कन के बीच में उन्हें लगता है कि काफ़ी गैप बढ़ गया है। इसका मतलब होता है कि I think आपका जो दिल का धड़कने का रेट है वो लेस देन सिक्सटी हो जाता है, लेस देन फिफ्टी हो जाता है, तब इस तरह की चीज़ें देखी जाती हैं। बट ये बहुत कॉमन तो नहीं है, लेकिन आजकल ये रेगुलरली बढ़ रहा है और बहुत सारे लोगों में ये चीज़ आ रही है अब। तो सिम्टम्स में इसके साथ साथ आपको chest pain हो सकता है, कंजेशन लग सकता है, फंक्शनल वीकनेस लग सकती है, डिजीनेस हो सकता है, या फिर आपको फोकस करने में यानी पुअर कंसंट्रेशन हो सकती है, और एक फियर डेवलप होगा इसके साथ साथ, और ये ही इसके सिम्टम्स होते हैं। कई बार देखा जाता है कि इंसान थोड़ा सा बेचैन हो जाता है, उसके साथ साथ एंजाइटी डेवलप कर लेता है, तो उसको प्रॉब्लम धड़कन के कम होने से नहीं बल्कि एंजाइटी के कारण होती है, या वो जो फियर है उसके अंदर, जो वो पहले से एक सोच रहा होता है कि मुझे कोई दिल की बीमारी तो नहीं है, आ, मेरी धड़कन एबनॉर्मल क्यों होती है, तो उसके कारण उसको प्रॉब्लम होती है। लेकिन पेशेंट को ये लगता है कि उसकी धड़कन कम हो गई है इसलिए उसको ये प्रॉब्लम हो रही है। अब इसके कॉजेज़ हैं कुछ, आ, तो सबसे पहला कॉज है कि यदि आपकी स्लीप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब्ड है, यानी आप अच्छी नींद नहीं लेते हैं, तो आपको इस तरह की प्रॉब्लम आ सकती है। यानी आपको सेवन टू एट आवर्स डेली सोना चाहिए।
प्लस कुछ medicine आप ले रहे हैं तो उसके कारण भी कई बार ये होता है। और रूमेटॉइड हार्ट डिसीज़, यानी जिन लोगों को रूमेटॉइड हार्ट डिसीज़ होती है तो उसमें क्या होता है, आपको जो दिल की दीवार है, वॉल है, उस पर स्वेलिंग आ जाती है, उसके कारण आपकी धड़कन लो हो जाती है। फिर रूमेटॉइड फीवर है, यानी कि आपको रूमेटॉइड फीवर के कारण भी ऐसा होता है। हाइपरथायरॉयडिज्म में भी ये देखा जाता है, हाइपोथायरॉयडिज्म में भी ये देखा जाता है, और कुछ लोगों को हाइपरथायरॉयडिज्म में भी देखा जाता है। यानी थायराइड की कमी हो या ज़्यादा हो, दोनों कंडीशन में आपको इस तरह की प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। फिर जॉइंटिस में ये कई बार देखा जाता है, और उसके साथ साथ आपका डिप्रेशन है, आपका एंजाइटी है, ओसीडी है, यानी कि जो आपके दिमाग से संबंधित समस्याएं हैं वो डायरेक्टली आपके दिल की धड़कन को प्रभावित करती हैं, क्योंकि आपके दिल को धड़कने के लिए जो एनर्जी मिल रही है, जो इलेक्ट्रिक जो सपोर्ट उसको मिल रहा है, वो आपके दिमाग से मिल रहा है। क्योंकि इलेक्ट्रिक सपोर्ट एनर्जी आपको दिमाग से मिलती है आपके दिल को धड़कने के लिए। इसीलिए यदि आपको डिप्रेशन है, एंजाइटी है, इंसोमनिया है, स्लीपिंग डिस्टर्बेंस है, और यदि आप बहुत ज़्यादा सैड रहते हैं, दुखी रहते हैं, नेगेटिविटी है, या फिर कुछ मिसहैपनिंग हो गई हो गई है, यानी कि आपको फाइनेंशियल लॉस हो गया है, या कोई इंसान के साथ कोई बड़ी बीमारी है, या कोई हादसा हो गया है, या आपका कोई नियर वन एक्सीडेंटली दैट डेथ में चला गया या बीमारी के बाद चला गया है, तो भी आपको फिर ये सब चीज़ें देखी जाएंगी। उसके बाद आता है कि इसका प्रॉपर ट्रीटमेंट क्या हो सकता है। देखो, इसके ट्रीटमेंट में सबसे अच्छी बात यह है कि आप अच्छे से दौड़ लगाइए, अच्छे से आप कार्डियो करिए, आप जिमिंग करिए, मस्कुलर एक्सरसाइज करिए, डीप ब्रीदिंग करिए। तो जितना आप एक्टिव पॉजिटिव लाइफ जिएंगे, जितना आप मेंटली इन्वॉल्व रहेंगे चीज़ों में, उतना जल्दी आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। लेकिन लोग करते क्या हैं, सोचते बहुत कुछ हैं, पढ़ते बहुत कुछ हैं, डॉक्टर बदलते रहते हैं, खुद से करते कुछ नहीं है। ये इस तरह की समस्याएं हैं कि खाली गोली से या डॉक्टरी इलाज से ये ठीक नहीं होगी। इसके लिए आपको अपनी लाइफ स्टाइल, सोच बदलनी होगी, तो फिर ये ठीक भी हो जाएगी। Thank you very much and take care yourself.